हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome to Disha Publication. मैं सोनू कुमार आप सभी का आज के इस Quick Revision Series में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज का जो हमारा सेशन रहने वाला है वो उस इस टॉपिक पे है जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है हमारे मेंस एग्जामिनेशन का, और वो टॉपिक है direction एंड distance का, राइट। और हम आज यहाँ पे coded direction and distance question को सॉल्व करेंगे। लास्ट क्लास में हमने जो सॉल्व किया था वो हमने सिंपल क्वेश्चन सॉल्व किया था डायरेक्शन एंड distance का, जो कि हमारे प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। लेकिन आज जो हम करने वाले हैं वो कोडेड फॉर्मेट के क्वेश्चंस हैं, ठीक है, जो कि एक मेंस एग्जामिनेशन का पार्ट है। बट जिस तरीके से पैटर्न में चेंजेस आ रहे हैं इसके अकॉर्डिंग अभी एस बी आई और I B P S P O जैसे एग्जामिनेशंस में प्री में भी पूछा जा सकता है। तो चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं हम। राइट, सबसे पहले थोड़ा सा इंस्ट्रक्शंस को मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूं कि हमारे पास जो क्वेश्चंस आता है कोडेड फॉर्मेट में, राइट, तो वो एक कोड के जरिए हमें इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिया जाता है। वो कोड जो है वो एक सर्टेन डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आपके सामने जो स्लाइड है, राइट, जो क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पे है उसमें हमारे पास एक सर्टेन कोड्स दिए गए हैं, राइट, सर्टेन कोड्स हमारे पास दिए गए हैं। इस सर्टेन कोड्स में हमें क्या करना है कि देखना है कि वो कोड जो है वो जो इंफॉर्मेशन हमें दे रहा है वो क्या है, वो कि, किस डिस्टेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, किस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, उस चीज को हमें यहाँ पे समझना होगा। अब देखो यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन हमारे पास दिया गया है इसमें क्या है, P minus Q। अब माइनस जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो four kilometre to the west, right. यहाँ पे यही ध्यान रखना है कि दो पॉइंट के बीच में जो सिंबल यूज किया गया है वो किस डिस्टेंस और किस डायरेक्शन को यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है, इन चीजों को यहाँ पे समझना पड़ेगा सबसे पहले। तो P minus Q means P is four kilometre to the west of Q, plus का मतलब क्या है, four kilometre to the north of Q, right. Star का मतलब यहाँ पे क्या दिया गया है, south of Q, four kilometre to the south of Q। यहाँ पे डायरेक्शन हमारे कांस्टेंट है। और हैशटैग का मतलब दिया गया है ईस्ट ऑफ Q। तो इस तरीके से हमें सबसे पहले यहाँ पे सिंबल्स को समझ के कोडिफाई करके और हमें फिर क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो I hope आप सभी लोगों को इंस्ट्रक्शन समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम इंस्ट्रक्शंस को पढ़ के हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आते हैं क्वेश्चन पे। यहाँ पे हमारे पास एक स्टेटमेंट दिया गया, ठीक है। अब इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे अपना डायरेक्शन मैप जो है वो ड्रॉ कर लेंगे। A plus B, A plus B का मतलब यहाँ पे क्या होगा, तो A is four kilometre to the north of B, ठीक है। यहाँ पे जो पॉइंट है वो है पॉइंट ए और पॉइंट बी, और जो सिंबल यूज किया गया है वो है प्लस का साइन। तो प्लस के साइन में हमने यहाँ पे क्या किया था, four kilometre to the north of Q, यानी कि A is four kilometre to the north of B, ठीक है। हम ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे, A is four kilometre to the north of B, B hashtag D. अब हैशटैग का मतलब यहाँ पे क्या था, ईस्ट ऑफ, ठीक है। तो P hashtag Q का मतलब था P is four kilometre to the east of Q। यहाँ पे हमें है B hashtag D, यानी कि B is four kilometre to the east of D, B is four kilometre to the east of D. D plus X, D plus X का मतलब क्या क्या होगा यहाँ पे, D is four kilometre to the north of X, D is four kilometre to the north of X and at last W, sorry X minus W, X minus W का मतलब यहाँ पे क्या होगा, X is four kilometre to the west of W, X is four kilometre to the west of W, ठीक है। ये हमारे पास आगे इतनी जानकारी हमने यहाँ पे इकट्ठा कर ली है और डायरेक्शन मैप भी हमारा यहाँ तक बन चुका है। लास्ट है W plus C, यानी कि W is four kilometre to the north of C, W is four kilometre to the north of C। तो ये हमारा डायरेक्शन मैप इस क्वेश्चन का बनता है। अब क्वेश्चन <clears throat> अब क्वेश्चन में आगे क्या कह रहा है कि what is the shortest distance between B और C, B और C के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमें यहाँ पे निकालना है। तो देखो, अगर हम पॉइंट B से D के तरफ जाएंगे, फिर D से X के तरफ आएंगे, फिर X से W जाएंगे, फिर W से C जाएंगे, तो ये हमारा क्या होगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस नहीं कहलाएगा। ये हम लॉन्ग डिस्टेंस को कवर करते हुए एक तरीके से टोटल डिस्टेंस को कवर कर रहे हैं यहाँ पे। अगर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछा गया है B और C के बीच में, तो इस डिस्टेंस को हम यहाँ पे कवर करेंगे और यहाँ से B और C के बीच में जो डिस्टेंस यहाँ पे बन रहा है हम इसी को यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। तो B से C के बीच में क्या बनना है, फोर किलोमीटर, तो ये हो गया, और और W से C तक भी फोर किलोमीटर का डिस्टेंस है, यानी कि four plus four eight kilometre जो है वो हमारा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बनता है पॉइंट B और पॉइंट C के बीच का, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही जवाब बनेगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही जवाब बनता है। I hope आप सभी लोगों को समझ में आया होगा कि किस तरीके से हमें कोडेड फॉर्मेट वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। आगे भी हमारे पास कई क्वेश्चंस हैं, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ पे डायरेक्शंस हमारे पास सेम है, राइट, और स्टेटमेंट जो है हमारे पास दिया गया, जो क्वेश्चन दिया गया है वो डिफरेंट है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे डायरेक्शन मैप को ड्रॉ कर लेंगे। Z hashtag T, Z hashtag T का मतलब क्या हो गया कि Z is four kilometre to the east of T, Z is four kilometre to the east of T, right. After that T star W, star means here four kilometre to the south of Q, P star Q means four kilometre, P is four kilometre to the south of Q। यानी कि यहाँ पे अगर दिया गया है कि T star W, it means T is four kilometre to the south of W, T is four kilometre to the south of W, right. चलो W hashtag X, hashtag means east of four kilometre to the east, यानी कि W hashtag X का मतलब हो गया कि W is four kilometre to the east of X, W is four kilometre to the east of X.
और x plus g, plus का मतलब क्या था हमारा four kilometre to the north, यानी कि अगर यहाँ पे दिया गया है x plus g यानी कि x is four kilometre to the north of G, x is four kilometre to the north of G। ठीक है, ये हमारा डायरेक्शन मैप क्लियर है। क्वेश्चन कह रहा है what is the shortest distance between G and W। G और W के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यहाँ पे क्या होगा? G और W के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमें यहाँ पे निकालना है, तो पाइथागोरस थ्योरम का हम यहाँ पे यूज करेंगे। ठीक है, तो ये डिस्टेंस हमारा फोर, ये डिस्टेंस भी हमारा फोर, यानी कि फोर का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर करेंगे तभी हमारा G और W का जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो हमें पता चल पाएगा। यानी कि हमारा क्या होगा, sixteen plus sixteen thirty two, under root thirty two, और इसे हम लिख सकते हैं sixteen into two, that means sixteen under root हम फोर हमारे पास बाहर आ गया और फोर रूट टू हमारे पास बचता है फाइनली, यानी कि फोर रूट टू किलोमीटर जो है वो यहाँ पे G और W के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यहाँ पे बनता है, राइट। ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का सही जवाब, ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का सही जवाब है। चलो बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पे आपके पास इंस्ट्रक्शंस चेंजेस, क्वेश्चन चेंजेस, सभी चीज चेंज हो चुके हैं, तो पहले इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से पढ़ लेना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे जो सिंबल्स यूज किए गए हैं वो है at the rate, hashtag, percentage and and का सिंबल। ठीक है, H at the rate I का मतलब है H is four metre east of I, H hashtag I का मतलब है H is six metre north of I, H percentage I का मतलब है H is I is eight metre west of H and H and I का मतलब है H is four metre south of I। तो इसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे ध्यान रखने की वाली क्या बात होती है कि जब भी क्वेश्चन को आप पढ़ो, इंस्ट्रक्शंस को पढ़ो, वहां पे ध्यान से पढ़ना। अब यहाँ पे H, यहाँ भी H, लेकिन यहाँ I के बारे में पहले दिया गया। ठीक है, अगर जल्दीबाजी में आपने I की जगह H same same पढ़ लिया तो वो तो आपका डायग्राम ही गलत बन जाएगा इसके अकॉर्डिंग। तो इन चीजों का हमेशा ध्यान रखिएगा कि इंस्ट्रक्शंस को हमेशा, चाहे वो आप क्वांट के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं, चाहे reasoning के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, चाहे इंग्लिश के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, राइट, हमेशा जो इंस्ट्रक्शंस दिया गया है क्वेश्चन से पहले उस इंस्ट्रक्शंस को हमेशा ध्यान से पढ़ना चाहिए, राइट। जल्दीबाजी में क्वेश्चन आता हुआ आपका गलत हो जाता है क्योंकि आप इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से नहीं पढ़ते हैं, इसी वजह से। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। N at the rate K, यानी कि N at the rate K का मतलब क्या होगा यहाँ पे कि N is four metre east of K, N is four metre east of K, right. K hashtag F, K hashtag F का मतलब क्या होगा, K is six metre north of F, K is six metre North of F. F percentage B का मतलब क्या होगा कि B is, यहां पे क्या दिया गया था, H percentage I, यानी कि I is eight metre west of H। तो अगर यहाँ पे हमारे पास दिया गया है F percentage B, that means B is eight metre to the west of F, right? B is eight metre to the west of F। तो B is eight metre to the west of F हमारा कहाँ पे बनेगा, तो भैया ये डिस्टेंस यहाँ आ जाएगा, एट मीटर ये हो गया क्योंकि वेस्ट में है। After that B and P, ठीक है, B and P बच गया हमारे पास एक और स्टेटमेंट। तो एंड का मतलब था भाई H and I का मतलब था H is four metre south of I, तो B and P का मतलब क्या होगा कि B is four metre south of P, B is four metre south of P, ठीक है। तो ये हमारा बन गया डायरेक्शन का map. What is the position of P with respect to F, what is the position of P with respect to F, यानी कि नॉर्थ और west, north west. What is the direction of P with respect to F का मतलब यानी कि P का डायरेक्शन जो है वो F के रिस्पेक्ट में यहाँ पे क्या होगा, ठीक है, तो वो होगा नॉर्थ वेस्ट। किस डायरेक्शन में है ये, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, ऑप्शन में नहीं दिया गया यहाँ पे, कुछ मिस्टेक है, तो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में यहाँ पे होगा, ठीक है। यहाँ पे साउथ को इरेज करो और यहाँ पे लिखो नॉर्थ। तो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में हमारा डायरेक्शन P, P जो है पॉइंट P वो F से नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में है, लाई कर रहा है, राइट। समझ में आना सभी को। चलो बढ़ते आगे, question number four. Question same है, यहाँ पे स्टेटमेंट हमारा सेम है, क्वेश्चन डिफरेंट है। What is the shortest distance between point B and point K? Point B और पॉइंट K के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमें निकालना है। तो हम एक बार देख लेते हैं हमारा डायग्राम क्या बना है। B और K के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, यानी कि ये डिस्टेंस हमें यहाँ पे फाइंड करना है। B और K का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमें फाइंड करना है, तो क्या करेंगे हम, पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे, राइट। यानी कि एट मीटर का स्क्वायर प्लस सिक्स मीटर का स्क्वायर करेंगे तो हमारा B और K का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमें पता चल जाएगा। यानी कि सिक्सटी फोर प्लस थर्टी सिक्स यानी कि under root hundred, under root hundred का मतलब हो गया ten metre. Ten metre is the correct answer for this question. और this question, what is the shortest distance between point B and point K? यहाँ पे दस मीटर का डिस्टेंस जो है वो हमारे पास आ रहा है, दस मीटर का डिस्टेंस जो है वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमारे पास आया, हमने अभी कैलकुलेट किया, तो ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही जवाब बनता है। ठीक है, समझ में आ रहा है। कभी भी शॉर्टेज शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जब भी निकालते हैं हम लोग तो पाइथागोरस थ्योरम का यूज करते हैं, राइट, क्योंकि हमें वहां पे according to the Pythagoras theorem हमें वहां पे हाइपोटेनस निकालना होता है, और हाइपोटेनस निकालने के लिए हमेशा हम क्या यूज करते हैं, अंडर रूट पी स्क्वायर यानी कि परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस का square, right, P square plus B square formula है। तो उस तरीके से हम शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यहाँ पे निकाल लेते हैं। चलो बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस चेंज हो चुके हैं, क्वेश्चन भी चेंज हो चुके हैं।
यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दिया गया है वन you to, यानी कि two is two metre to the east of one. One V two का मतलब है two is four metre to the north of one. One X two का मतलब है two is two metre to the west of one and one Y two का मतलब है two is four metre to the south of one. इसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे डायरेक्शन मैप को ड्रॉ करेंगे, जो क्वेश्चन में हमारे पास इंस्ट्रक्शन स्टेटमेंट जो है वो दिया गया है। इसके according nine Y seven, nine Y seven का मतलब यहाँ पे क्या होगा, वन वाई टू का मतलब है two is four metre to the south of one, यानी कि नाइन वाई सेवन का मतलब है seven is four metre to the south of nine, seven is four metre to the south of nine, ठीक है। Seven x five, seven x five का मतलब हो गया कि five is two metre to the west of seven, five is two metre to the west of seven, right, very good. Five V five V six, next हमारा है फाइव we six. We का मतलब क्या था भैया, तो फाइव we six का मतलब हो गया six is four metre to the north of five, six is four metre, six is four metre to the north of five, right. अब देखो यहाँ पे लास्ट था हमारा फाइव we six, यानी कि six is four metre to the north of five, six is four metre to the north of five. तो ये हमारा डायग्राम बन गया था। सेकेंड पार्ट है six is in which direction with respect to seven, six is in which direction with respect to seven. तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट सिक्स जो है वो हमारा सेवन के रिस्पेक्ट में किधर है, तो वो है नॉर्थ वेस्ट में, वो है नॉर्थ वेस्ट में, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, वो है नॉर्थ वेस्ट में, option number B. Next question, इसे यहाँ पे हमें अलग डायरेक्शन मैप ड्रॉ करना पड़ेगा क्योंकि स्टेटमेंट हमारे पास जो दिया गया है वो डिफरेंट दिया गया है, ठीक है। तो nine x seven, nine x seven का मतलब क्या होगा, seven is two metre to the west of nine, seven is two metre to the west of nine, right. Seven y five, seven y five का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, five is four metre to the south of seven, five is four metre to the south of seven, right. Five U six का मतलब क्या होगा, यू किसको रिप्रेजेंट कर रहा था, two metre to the east, right. तो अगर हमारे पास ये दिया गया है कि फाइव you six यानी that means six is two metre to the east of five, six is two metre to the east of five. After that six U three, that means three is two metre to the east of six, three is two metre to the east of six, ठीक है। ये हमारे पास डायरेक्शन मैप बन गया है। Second part of the question says what is the shortest distance between point three and seven, right. Point three और सेवन के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यहाँ पे क्या होगा, तो पॉइंट थ्री और सेवन के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे। अगेन जिसमें कि हम करेंगे फोर का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, यानी कि फोर मीटर का स्क्वायर फोर मीटर का स्क्वायर, राइट। तो थर्टी टू आएगा हमारे पास, that means sixteen into two, we can write sixteen into two and the final answer is four root two meter, four root two meter, ठीक है, four root two meter is the correct answer, option number C, right. तो I hope आप सभी लोगों को समझ में आया होगा कि हम किस तरीके से कोडेड फॉर्मेट वाले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हम किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं और टोटल डिस्टेंस हम किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो आज का सेशन हम यहीं पे समाप्त करेंगे। I hope आप सभी लोगों को आज का ये सेशन अच्छा लगा होगा, राइट। अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरीज है एग्जामिनेशन को लेके, सब्जेक्ट को लेके, तो प्लीज आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में अपने क्वेरीज को पोस्ट करें, राइट। सभी लोग कमेंट करेंगे। और अगर आपको आज का ये सेशन अच्छा लगा है तो please like this video, share this share this video. और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक Disha Publication YouTube channel को, तो please go and subscribe to Disha Publication YouTube channel and also press the bell icon for the regular updates uh, uh, about the upcoming sessions, right? So thank you once again. Have a good day. Take care.